Hey my lovelies, welcome और welcome back to my channel with another video. आज मैं आपके साथ रिव्यू करने वाली हूँ लोटस का sunscreen विद SPF 30, 40 और 50, ठीक है। आज की वीडियो में आपकी सारी क्वेरीज क्लियर हो जाएंगी जो कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सी sunscreen मुझे लगानी चाहिए, कौन सी sunscreen मेरे लिए बेस्ट रहेगी, कोई अफोर्डेबल और इफेक्टिव sunscreen हो तो मज़ा ही आ जाए। अगर आपकी स्किन oily है, dry है, combination skin के हो तो कौन सी बेस्ट रहेगी मेरे लिए, sunscreen कब लगानी चाहिए, लगानी चाहिए भी कि नहीं, किस एज में sunscreen स्टार्ट करनी चाहिए, ठीक है, कितने टाइम के बाद sunscreen को रीअप्लाई करना चाहिए, इन सभी चीज़ों को लेकर आपको जो भी कंफ्यूजन है वो आज इस वीडियो में आपकी सारी क्वेरीज क्लियर हो जाएंगी। सो वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन कि sunscreen इज क्यों ज़रूरी है, ठीक है। तो sunscreen इसलिए ज़रूरी है कि जब हम सनलाइट के एक्सपोजर में आते हैं तो सनलाइट की जो दो हार्मफुल रेज होती हैं यूवीए और यूवीबी, वो तो यूवीए रेज जो है वो हमारी स्किन के लिए बहुत हार्मफुल होती है, जिससे बचने के लिए sunscreen is must. So the second question in sunscreen कब लगानी चाहिए। कुछ लोग सोचते हैं कि जब घर से बाहर जाएंगे तो ही sunscreen अप्लाई करेंगे। नहीं, आपको घर में भी sunscreen लगानी है। जो घर में लाइट्स होती हैं वो भी हमारी स्किन को हार्म करती हैं, आपके फ़ोन की स्क्रीन की लाइट भी आपको हार्म करती है। तो sunscreen घर में भी लगानी उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि घर से बाहर जाते वक्त, ठीक है। sunscreen घर से बाहर जाते वक्त आपको 20 टू 25 मिनट्स पहले लगा लेनी है, ठीक है। और घर में आपको sunscreen सुबह अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम लगती है तो अपने मॉइस्चराइजर में sunscreen को मिक्स कीजिए, डेली रूटीन में आप उसको घर में लगा सकते हो, ठीक है। और जो लाइट की वजह से घर में हमारे स्किन को हार्म होता है, फिर उसको ट्रीट करने के लिए हमें कितना कुछ करना पड़ेगा। सो, इससे बेस्ट है कि हम sunscreen ही अप्लाई कर लें, ठीक है। सो थर्ड क्वेश्चन है एज, किस एज में sunscreen स्टार्ट करनी चाहिए। सो, आज के टाइम पे तो आप सभी को पता होगा कि sunscreen बेबीज़ के लिए भी आने लगी हैं, बेबीज़ के लिए भी sunscreen आपको मार्केट में मिल जाएंगी, आपको वेबसाइट्स में मिल जाएंगी, पर्पल पर मिल जाएंगी। मामाअर्थ की sunscreen जो मैं अपने घर में यूज़ करती हूँ बच्चों के लिए, वो sunscreen तो बेस्ट है बच्चों के लिए, मुझे बहुत पसंद है। और बायोटिक की sunscreen मिल जाएगी आपको, बहुत से बच्चों की sunscreen भी मिल जाएंगी, बच्चों को sunscreen भी ज़रूर अप्लाई करनी चाहिए, ठीक है। और बॉयज़ कई बार नहीं sunscreen लगाते क्योंकि उनको लगता है कि हमारी स्किन तो मतलब कुछ होने नहीं वाला, बहुत हमारी स्किन तो इतनी सेंसिटिव है नहीं, बहुत अच्छी है स्किन, तो हमारे को तो कोई ज़रूरत ही नहीं है sunscreen को। तो sunscreen हर किसी को लगानी चाहिए, ये भी कोई एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है इसमें कि आप इस एज से स्टार्ट करो ये sunscreen. Sunscreen हर एज ग्रुप में लगा लेनी चाहिए, ठीक है। इस बच्चों के लिए तो स्पेशली मार्केट में बहुत अच्छी अच्छी sunscreen है, आप ट्राई कर सकते हो। मेरे हिसाब से मामाअर्थ की sunscreen बेस्ट है जो मैं अपने बेटे के लिए यूज़ करती हूँ, ठीक है। और सबसे बेस्ट अफोर्डेबल sunscreen की बात कर लें तो मैंने बहुत सी sunscreen परचेज की हैं, यूज़ भी की हैं।
बट जो मज़ा लोटस की सनस्क्रीन में है ना, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाती है, बजट में आपके आ जाती है, ठीक है? और बहुत ही अच्छी सनस्क्रीन बोलो कि आपको मतलब एक तो आपको इसमें बजट मिल जाएगा, ठीक है ना? सनस्क्रीन कोई ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, इससे महँगी महँगी सनस्क्रीन भी वो इफेक्ट नहीं करती हैं आपकी स्किन पे जो ये करती हैं, क्योंकि मेरे पास इन तीनों वेरिएंट मैंने यूज़ किए हैं इनके और मुझे तीनों बहुत पसंद है, ठीक है? सो एस पी एफ थर्टी की बात कर लेते हैं हम सबसे पहले। एस पी एफ जो थर्टी है इसमें आपको मिल जाएगा lotus herbal safe sun sunblock cream, ठीक है? ये cream indian summer formula, sweat and waterproof, non greasy, P A plus plus U V A, S P F thirty U V B. इसमें आपको यू वी ए और यू वी बी दोनों की प्रोटेक्शन मिल जाएगी, ठीक है। और बात करें इसकी कंसिस्टेंसी की, तो कंसिस्टेंसी इसकी एज यू कैन सी यहाँ पर लिखा हुआ है क्रीम बेस्ड है, तो ये सनस्क्रीन ना मुझे बहुत पसंद है। कंसिस्टेंसी आप देख रहे हो वाइट कलर की है, कोई टिंटेड सनस्क्रीन नहीं है ये। इसको मर्ज होने में थोड़ा सा वक्त लगता है, थोड़ा सा टाइम लेती है ये मर्ज होने में, लेकिन जब मर्ज हो जाती है उसके बाद आपकी फेस को बहुत ग्लोई सा लुक देती है। It will take some time merge होने के लिए। क्रीम टेक्सचर है, oily skin के लिए थोड़ा ग्रीसी हो जाएगा, but not that too much greasy. अगर इसके बाद आप इसमें लैक्मे का एस पी एफ फोर्टी कॉम्पैक्ट है, जिसका मैंने ऑलरेडी अपने वीडियो चैनल पर अपलोड किया हुआ है, उसका भी मैंने रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। अगर इसके आ, इसके ऊपर आप वो एस पी एफ वाला लगाओगे ना लैक्मे का सॉरी कॉम्पैक्ट, तो आपको बहुत अच्छा फिनिश मिलेगा, बहुत अच्छा फिनिश मिलेगा। आपको कोई बी बी सी सी क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं है नॉर्मल डे के लिए। सो, ये आपको मीडियम सी कवरेज प्रोवाइड करेगी और it's very good for combination and dry skin. इसका प्राइस की बात कर ले तो थ्री सेवेंटी फाइव इसका प्राइस है, बट ये आपको थ्री हंड्रेड में ईजिली मिल जाती है, ठीक है। सो, ये सनस्क्रीन मुझे बहुत पसंद है समर्स के लिए, ठीक है। सो, मैं इसको समर्स में यूज़ करती हूँ, ठीक है। लेकिन oily skin वालों के लिए थोड़ी सी ये उनको थोड़ी सी नहीं पसंद आएगी, ठीक है। लेकिन ड्राई और combination skin के लिए ये बेस्ट है। सो, अब बात कर लेते हैं S P F forty Lotus herbal safe sun three in one matte look daily sunscreen sun protection skin lightening mattifying P A plus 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 U V A and S P F forty U V B paraben free all skin types, ठीक है। और इसका प्राइस है फोर सिक्सटी फाइव, लेकिन ये आपको फोर हंड्रेड के आसपास आपको मिल जाएगी, ठीक है। और ये हंड्रेड ग्राम्स ऑफ क्वांटिटी इसमें आपको मिल जाएगी, ठीक है। और इसकी टेक्सचर की बात करेंगे तो टेक्सचर इसका बीबी क्रीम की तरह है। आई शो यू इसका टेक्सचर, थोड़ी सी मेसी हो रखी है। I show you the texture, ठीक है। इसका थोड़ा सा बीबी और सीसी क्रीम की तरह टेक्सचर है। इसको मैं आपको अप्लाई करके दिखा देती हूँ।
ठीक है, थोड़ी सी आपको इसके साथ कवरेज भी मिल जाएगी। और ये sunscreen मैं सात से आठ साल से यूज़ कर रही हूँ। One of my favourite sunscreen है। इसकी कवरेज मुझे बहुत पसंद है। कुछ लोगों को डाउट होता है कि टिंटेड sunscreen जो होती हैं आपके कॉम्प्लेक्शन को डार्क करती हैं, बट नहीं, मेरे इतने साल का एक्सपीरियंस है जो मैं आपको बता रही हूँ कि मेरी स्किन को इसने बिल्कुल हार्म नहीं किया। इवन मैंने इसको छोड़ने की भी कोशिश की थी, कुछ और ट्राई करने का भी सोचा था, बट नहीं, I love this sunscreen, मुझे बहुत पसंद है। इसकी कवरेज बहुत अच्छी लगती है मुझे और मैं इसको बहुत पसंद करती हूँ। ठीक है, मेरे हिसाब से ये बेस्ट sunscreen है क्योंकि इसके बाद आपको बीबी सी सी क्रीम वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक है, अब बात करते हैं लोटस के 50 एस पी एफ की। ये मेरे पास विटामिन सी वाली है, लेकिन इसका दूसरा वेरिएंट जो पहले से आता है, पुराना वाला वेरिएंट, वो भी बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। मैंने उसको छोड़ के इसको ट्राई करना सोचा था, बट ये मुझे उसके जैसा ही लगा, सिमिलर सा ही लगा, लेकिन अगर मैं बोलूँ कि टेन परसेंट शायद वो इससे ज़्यादा अच्छा है। ये है Lotus herbal safe sun vitamin C matte gel daily sunscreen brighten skin paraben free dermatologically tested P A plus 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 U V A S P F fifty U V B normal to oily skin. ठीक है, ये sunscreen भी आपको फाइव ट्वेंटी फाइव में मिल जाएगी। अ, इसका प्राइस है, लेकिन आपको फाइव हंड्रेड के आसपास आपको मिल जाएगी। ये मैंने, मुझे पर्पल या नायका वगैरह पे अवेलेबल नहीं थी, तो ये मैंने लोटस के वेबसाइट से ही परचेज़ की थी। और ये जेल बेस्ड मैट sunscreen है, बहुत जल्दी आपकी स्किन के ऊपर सेट हो जाती है, बहुत जल्दी मर्ज हो जाती है। This is life saviour for oily skin, summers के लिए भी बहुत अच्छी है। इसको लगाने के बाद आपकी स्किन बहुत लाइट वेट फील करती है, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि आपने स्किन के ऊपर कुछ अप्लाई किया है। I will show you the texture. Actually मैंने यूज़ की हुई है तीनों ही sunscreen, तो मेरी ऑलमोस्ट ख़त्म ही होने वाली है। जेल बेस्ड है इसका, विटामिन सी आपको इसके साथ मिल जाएगा जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सी टेक्सचर इसका बहुत ही अच्छा है, ऐसा लगेगा कि आपने अपने फेस पर कुछ अप्लाई ही नहीं किया। इसको बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों लगा सकते हो क्योंकि इसमें कोई भी टिंट नहीं है, ये जेल बेस्ड है। इसको इसके बॉयज़ भी इसको इजीली लगा सकते हैं क्योंकि ये थोड़ी बॉयज़ के लिए थोड़ी सी अनकंफर्टेबल रहेगी क्योंकि उसमें हल्का सा टिंट है। इसका भी कभी ना कभी नज़र आ ही जाता है स्वेट के कारण, लेकिन जो जेल बेस्ड sunscreen है ये बॉयज़ के लिए भी बहुत अच्छी है, इसको बॉयज़ भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ये ड्राई स्किन पर सूट नहीं करेगी क्योंकि ड्राई स्किन वाले इसको लगाने के बाद स्किन जैसे खिंची खिंची सी लगती है ना आपको, वैसे ही फील करेगा। बट अगर फिर भी आप सबको S P F fifty use करना चाहते हो, क्योंकि एस पी एफ फिफ्टी ही sunscreen जो है हमें अप्लाई करनी चाहिए। ठीक है, ये इसलिए मैं यूज़ करती हूँ थर्टी फोर्टी क्योंकि ये मुझे वैसे ही पसंद है लगानी, इसका मुझे टेक्सचर पसंद है।
इससे ना स्किन के ऊपर जो शाइन आता है ना, मुझे वो पसंद है। और ये मैं स्किन को मैट फिनिश के लिए यूज़ करती हूँ स्किन के ऊपर तो ये मैं इसलिए यूज़ करती हूँ। और जो ये है, ये आपकी लाइफ स्किन का लाइफ सेवियर है, ये दी बेस्ट sunscreen है। तो ये आपको 50 एस तो हर किसी को लगाना ही चाहिए। आप ऐसे भी लगा सकते हो कि पहले थर्टी sunscreen आपको, अगर आपको इसका पसंद है तो उसके बाद आप जेल बेस्ड लगा लो, या जेल बेस्ड लगा के उसके ऊपर आप ये लगा लो, ऐसा कोई इश्यू नहीं है। बट आपको 50 एस पी एफ ही लगाना चाहिए, मैं यही रेकमेंड करती हूँ आपको। 50 एस पी एफ बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर आप इनमें से आप ट्राई करना चाहते हो, बेफिक्र होकर आप इनको भी अप्लाई कर सकते हो, इनको भी यूज़ कर सकते हो, मुझ पर ट्रस्ट करो, बहुत अच्छी sunscreen है ये, आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेंगी। और ड्राई स्किन वाले अगर इसको यूज़ करना चाहते हो तो आप इसको अपने डेली रूटीन में जो आप मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो उसमें मिक्स करो और लगा लो, नॉट अ बिग डील, उनको इतना भी इरिटेट नहीं करेगी, लेकिन फिर भी आपको सूट नहीं करती तो आप इसको अवॉइड कर सकते हो, आपके लिए ये बेस्ट रहेगी, ठीक है। सो ये था मेरा रिव्यू इन तीनों sunscreen के ऊपर। बहुत ही अफोर्डेबल और बजट फ्रेंडली sunscreens हैं ये, मेरे लिए दी बेस्ट sunscreen हैं ये तीनों ही, और तीनों में भी आपको U V A U V B protection मिल जाएगी। सो, अगर आपको मेरा रिव्यू sunscreens के ऊपर यूज़फुल लगा, हेल्पफुल लगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, लाइक करना, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। सो, इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए आप मेरे को कमेंट कर सकते हो कि आपको किस चीज़ के ऊपर वीडियो चाहिए, किस चीज़ का रिव्यू चाहिए। सो, मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.